नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अनूप शिर्वास्तो और आप देख रहे हैं यूपी न्यूज दोस्तो पिछले दिनों राजस्थान में जो कुछ हुआ उसके बाद हर आदमी यही कह रहा है कि कॉंग्रेस और उसके आला कमान की किरकरी हो गई अब सवाल यह उठता है कि आखिर राजस्थान में क्या होगा मुख्यमंत्री कौन बनेगा और क्या अशोग गहलोत कॉंग्रेस अध्यक्ष बनेंगे क्योंकि अभी जो ताजी खबर आई है हमारे पास वो यह है कि अजय माकन जिनसे कल सोनिया गांधी ने रिपोर्ट मांगी थी राजस्थान के प्रेक्षक के तौर पर जब वहां गए थे उसकी पूरी रिपोर्ट उन्होंने मांगी थी वो रिपोर्ट अजय माकन ने सोनिय जा रहा था कि कल तक की जिस तरह से विधायकों ने जो असोक गहलोत के समर्थक थे और जिस तरह से उन्हों ने जो विधायक दल की बैठक बुलाई गई थी कॉंग्रेस के परिवक्षों के द्वारा उसमें सामिल नहीं हुए और उन्होंने अलग से अपनी समरांतर मीटिंग ने लिए तो उसको लेकर जो है वह कारवाई हो सकती है असोक गहलोत के उपर क्योंकि बीना उनके सहमति के विधायकों की इतनी हिम्मत नहीं थी मंत्रियों की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह बैठक करते लेकिन अब जो जैसा की पता चल रहा है कि अजय माकन और की का नमंकन करेंगे क्योंकि ऐसी सूचना ये भी आ रही है कि असोग गहलोत ने सोनिया गांधी से बात की है और उन्होंने कहा है कि वो आला कमान के प्रति जो है वो प्रतिबद्ध है अभी भी उनकी स्रद्धा जो है वो आला कमान के प्रति है तो क्या आला कमान यानि सोनिया गांधी राहूल गांधी प्रियंका गांधी जैसा कि मानना है लोगों का कि यही आला कमान है कॉंग्रेस में तो क्या आला कमान इस बात की इजाज़त देगा जो कुछ हुआ पिछले दिनोर राजस्तान में उसके बाद से क्या असोग गैलोद जो है वो फिर से नमांकन और क्या आला कमान के कहने पर वो इस बात के लिए तयार होंगे कि सचिन पाइलट को जो है राजस्थान का मुख्रमंत्री बनाए जाएगा देखने वाली बात होगी दो दिन बचे हैं नमांकन में और देखना है कि कौन को नमांकन करता है कुछ नाम और तैर रहे हैं आला कमा उन्होंने भी फॉर्म लिया है तो अब देखना ये दिल्चास फोगा कि अगले दो दिनों में नमांकन कौन करता है और कौन जो है सची तरूर का नाम मैं आपको बताना भूल गया सची तरूर भी इस रेस में हैं और देखना ये दिल्चास फोगा दो दिन में पता चल जा और चाहे वो माधवराव सिंधिया के बेटे जो हैं जोती राजे सिंधिया हों मद्य परदेश से जिस तरह से लोगों ने कांग्रेस को छोड़ा पिछली दिनों में उससे आला कमान की कारेशायली पर सवाल उठ रहे हैं जैसे पंजाब की बात करें पंजाब में इन्हों ने जिन से हमने पूछा कि आखिर कांग्रेस में आला कमान क्या है उसका रोल क्या है क्या डिसाइड करता है किस तरह से वो काम करता है क्योंकि जिसान हैदर ने जब इस्तिफा दिया था चुनाओं के बाद तो उन्होंने सीधे-सीधे आला कमान की कारेशाली पर ही उंगली रहा है उसको लेकर कॉंग्रेस के आला कमान पर सवालिया निशान उठ रहे हैं असोक गहलोत का जो होगा सो होगा लेकिन कॉंग्रेस की नत्युत च्छमता पर भी अब सवाल उठने लगे हैं क्या कॉंग्रेस को इस बात का अंदाजा नहीं था कि असोक गहलोत के मन में क्या ह जबकि अशोक गहलोत को वो कॉंग्रिस का भावी अद्ध्यक्ष बनाना चाह रही थी। कि तमाम राजनितिक दल चाहे वो विजेपी हो या कोई दूसरे दल हो सब आञकमान पर उंगली उठा रहे हैं संभीत पात्रा को आपने देखा होगा आलाकमान आमान आलाकमान आलाकमान इस तरह की वो टीविक के डिवेट में रड भी लगा रहे हैं तो आला कमान क्या है कॉंग्रेस का और उसका क्या रवया होता है अपने पार्टी के कारिकरताओं और अपने पार्टी के निताओं को लेकर इसको जानने के लिए हम इस वक्त खड़े हैं लखनों में और हमारे साथ मौझूद हैं जिशान हैदर जो आखिर अला कमान है क्या कॉंग्रेस में उसके मन्सा क्या है उसके इरादे क्या है और किस तरह से वह पार्टी कार करताओं के साथ ब्यवहार करता है और किस तरह वह इसका वह है तो जिशान भाई आपका बहुत-भहुत स्वागत है यготовवेर दन्मयूलие जिशान भाई सबस सब्धानमों मत향 रहुना कॉंगरेस में एक पता नहीं हिलता है आला कमान के बिना राहुल गांदी और प्रेंका गांदी के बिना अगर उनको ऐसी किशाथी तो आसानी से वाद भाद बन सकते थे क्या राहुल गांदी दूद पीते बच्चे हैं आपको लगता है कि राहुल गांदी आपने भी देखा है आपने भी पचासों इंटर्विव लिये हैं उनके अमेठी मुझे याद है आप अमेठी जाते थे उनके पीछे राहुल जी जब शुरू शुरू में आये थे और वहाँ पे आपने भी उनके पचास बार इंटर्विव लिये हैं आपने उनका एटिट्यूट देखा है आपने देखा है वो किस तरह से कारी करते हैं आपको लग जादा इनके उपर सवाल उठाये गए थे क्योंकि जब से राहुल गांदी बने थे सिर्फ हारी रहे थे पूरे देश के सारे विदान सबह लगबग हार गए थे लोग सबह दो दो बार हार गए थे कॉंग्रेस की बत से बतर इस्तिती होती चली जा रही थी उस प्रेशर मे बाद अब आप बताएए धाय तीन साल से आप सोनिया गांदी जी लगातार जो है इंट्री में देख्ष बनी हैं और आज आप चुनाओ करा रहे हैं तो चुनाओ में भी आप जिसको इशारा कर रहे हैं वही पर चले रहा है और फिर आपको वैसा अद्यक्ष चाहिए जो बद्यक्ष इनके कहने पे चले तो अशोग गैलोत ने तो इनको बता दिया कि देखो तुम सिर्फ और सिर्फ आप लोग अगर सिर्फ चमचों को आगे बढ़ाओगे तो ऐसे ही नेता बनके तयार होंगे जो सिर्फ सत्ता सुक भोगने के लिए हैं इनको लगता था कि अश गैलोत के जहां कुरसी लेने की बात आई अशोग गैलोत ने बता दिया कि नहीं गांधी परिवार मैं सिर्फ और सिर्फ सत्ता कभोगी हूं और सत्ता के लिए आ रहा हूं तो आप इससे समझ लिए कि गांधी परिवार गांधी परिवार मतलब राहूल गांधी और प्रें से ये बताते हैं कि ये आदमी अच्छा है इसको आगे बढ़ा लीजे ये आदमी खराब है इसको बाहर कर दीजे तो आप समझे जब कोई नौकरों को पर चलेगा और वो भी वो नौकर जो कभी सबसदी का चुनाओं नहीं लड़े हैं उसके उपर एक राजनितिक दल के लगा कि वो नौकर को ज़्यादा तरजियती हैं बनिस्पत कार करता के अरे बिलकुल भाई उनका जो नौकर है उसके बिना आप समझे ना रप्रेंका गांदी जब से पिर्देश पिर्भारी बनी थी मैंने एकलिस भी जारी करी थी लगबख पैंतिस पूर सांसत पूर वि पिछे बिना और वो इतनी बत्तमीजी से हर एक से बात करता था जिसकी वज़े से ज्यादातर लोग छोड़के चले गए और जब प्रेंका गांदी से कहा गया है नेता जा रहे हैं तो कांग्रिस कहा चल जाएगी तो अगर उत्तर प्रडेश कांग्रेस की बात करें तो अभी तो कांग्रेस का जो हाल हुआ पंजाब में जैसा हूआ आपने देखा है उसके बाद रहस्तान में हुआ तो उत्तर प्रडेश में चर्चा हो रही है पिसले 3-4 मेने से मेरे खालधार भाफ का भात खाली है यहां पर शेट शे खारिकारी अद्धापे है के बात हो रही है तो क्या यह फार्मूला काम कर पाए गए तो क्यों छोड़के जा रहे हैं यह इन भाई बहन की वज़े से तो जा रहे हैं और कुई से दूसरा रीजन नहीं है यहां तक छे अध्यक्षों की बात कर रहे हैं छे नेता इनके पास हैं कहां आज की रेट में प्रिदेश में जो छे अध्यक्ष लेके आएंगे सबसे बड़ी बात है आज जमीनी नेता हैं कांग्रेस पार्टी के पास आप यहां से लेके पुर्वांचर से लेके और वेस्टन बेल तक देख लीजे कौन नेता है हमाई पाद बचे हैं सब तो छोड़के चलेगे कांग्रेस पार्टी को आपने तो वीरान कर दिया कांग्रेस पा रहे हैं आप खुद कॉंग्रेस हमें लगता है नरेन मोदी जी के लिए सबसे बड़ा प्लेस पॉइंट आज की डेट में देश में हैं तो राहुल गांदी वह प्रेंका गांदी है उनके लिए कारी करते हैं यह दोनों तो यह थे जिसान हैदर का आपने सुना इनको काफी न नहीं है कैमरेमेन अमन मर्मा के साथ अनूप सिर वास्ता हो लकनो